Hello students. Students, today we will discuss about features of federalism. Last lecture में हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन देखा था कि what is federalism. आज हम बात करेंगे फीचर्स ऑफ फेडरलिज्म की। अब आप अगर बोल रहे हैं कि आपकी कंट्री एक फेडरल कंट्री है, तो उस फेडरल कंट्री में क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए, किस तरह के अरेंजमेंट्स होने चाहिए, वो सारी चीज़ें ही फीचर्स बन जाती हैं। तो उस पर्सपेक्टिव को, उस डायमेंशन को ध्यान में रखते हुए हम फेडरलिज्म के फीचर्स के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला फीचर है there are two or more levels of government. जैसे हमने लास्ट लेक्चर में देखा कि सेंट्रल लेवल, स्टेट लेवल या local level, these are the levels of government, या हम कह सकते हैं these are the different tiers of government. Federalism की बेसिक रिक्वायरमेंट यही से स्टार्ट होती है कि आपकी कंट्री फेडरल कंट्री तब कहलाएगी जब वहां पे दो या दो से ज्यादा लेवल ऑफ या टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट जो है वो होगी। Second, different tiers of government govern the same citizens, but each tier has its own jurisdiction in specific matters of legislation, taxation and administration. जैसे आप इंडिया में रह रहे हैं, आप क्या कहते हैं, आप इंडिया में रह रहे हैं, मान लो आप आ, इंडिया की किसी स्टेट जैसे राजस्थान में रह रहे हैं, आप ये भी कहेंगे कि आ, आप राजस्थान में रह रहे हैं, तो इंसान तो एक ही है, वही इंसान राजस्थान में भी रह रहा है और इंडिया में भी रह रहा है, तो वो स्टेट का भी पार्ट है और कंट्री का भी पार्ट है। तो उस इंसान को जो राजस्थान में रह रहा है वो राजस्थान का सिटीजन हुआ, राजस्थान इंडिया का पार्ट है, इसका मतलब वो इंडिया में रह रहा है तो वो इंडिया का भी सिटीजन हुआ। तो राजस्थान गवर्नमेंट की बात भी उसे माननी पड़ेगी, राजस्थान गवर्नमेंट द्वारा बनाए गए लॉज को भी मानना पड़ेगा और इंडियन गवर्नमेंट द्वारा बनाए गए लॉज को भी मानना पड़ेगा, रूल्स को भी मानना पड़ेगा। तो डिफरेंट टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट जो है governs the same citizen. For example कोई इंसान है जैसे राम, राम जो है वो राजस्थान में रह रहा है, वो ये भी कहता है कि वो राजस्थान में रह रहा है और ये भी कहता है कि वो इंडिया में रह रहा है, तो वो एक ही इंसान है।
जो राजस्थान में रह रहा है या इंडिया में रह रहा है, राजस्थान तो इंडिया का ही पार्ट है, तो उस पे जो राजस्थान की गवर्नमेंट है वहाँ उनके द्वारा बनाए गए लॉज को भी उसे मानना पड़ेगा और इंडियन गवर्नमेंट द्वारा बनाए गए लॉज को भी उसे फॉलो करना पड़ेगा। राम तो वही है, राम के ऊपर स्टेट गवर्नमेंट भी गवर्न कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट भी गवर्न कर रही है, लेकिन राम के किन इश्यूज को कौन सी गवर्नमेंट गवर्न करेगी वो वैरी करता है। जैसे मान लो राम को राजस्थान से अमेरिका जाना है, तो ये उसका कौन सा अफेयर हुआ, एक तरीके से फॉरेन अफेयर हुआ। तो फॉरेन अफेयर से रिलेटेड जितने भी इश्यूज रहेंगे उन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट गवर्न कर सकती है। डिफेंस से रिलेटेड अगर कोई इशू है तो उस पे भी कौन गवर्न कर सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट। और स्टेट गवर्नमेंट का जुरिस्डिक्शन क्या हो जाएगा कि जो जैसे प्रॉपर्टी टैक्स का जो सिस्टम है या पुलिसिंग सिस्टम है, ये सारी चीजें सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इस पे गवर्न कर सकती है। अब यहाँ पे एक टर्म आई जुरिस्डिक्शन। जुरिस्डिक्शन क्या है? The area over which so someone has legal authority. मान लो जुरिस्डिक्शन इन सिंपल टर्म्स दायरा मींस ए, एक ऐसा एरिया फिक्स है जहां पे किसी को लीगल अथॉरिटी जो है वो दी गई है कि वो लीगल अथॉरिटी जो है वो इसी एरिया में वो लागू होगी। फॉर एग्जाम्पल की जैसे हमारी स्टेट गवर्नमेंट है, जैसे हमारी जे एंड के की गवर्नमेंट है, तो उन्हें उनका जुरिस्डिक्शन क्या होगा कि वो हमारी जो स्टेट है जे एंड के जो वहीं पे वो गवर्न कर सकती है। तो जुरिस्डिक्शन इन सिंपल टर्म्स क्या हुआ, दायरा। लोग वही होते हैं, बस लोगों के जो मैटर्स होते हैं उन पे अलग अलग गवर्नमेंट के अलग अलग जुरिस्डिक्शंस होते हैं। Third, the existence and authority of each tier of government is constitutionally guaranteed. Her level of government जो है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, तो सेंट्रल लेवल की अपनी एक पावर होगी, एक अपनी जुरिस्डिक्शन होगी जिन पे वो लोगों को गवर्न करेगी। वैसे ही स्टेट गवर्नमेंट की अपनी एक पावर होगी। यहाँ बताया गया है कि जो उनका दायरा होता है कि कहाँ पे वो गवर्न कर सकते हैं, वो जुरिस्डिक्शन स्पेसिफ स्पेसिफाई की गई है कहाँ पर, कॉन्स्टिट्यूशन में। कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है किसकी कितनी पावर है, किसका कौन सा जुरिस्डिक्शन है, ताकि किसी भी प्रकार की कोई लड़ाई ना हो। कन्फ्लिक्ट से बचने के लिए जो जुरिस्डिक्शन है, दायरा है दोनों गवर्नमेंट की, वो कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाई की गई है।
कॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नमेंट की पावर्स के बारे में भी बताया गया है कि कौन सी गवर्नमेंट को कौन कितनी पावर्स जो है वो मिलेगी। Fourth, the fundamental provisions of the constitution cannot be unilaterally changed by one level of government. Such changes require the consent of both the levels of government. जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में ये स्पेसिफाई कर दिया गया है कि स्टेट गवर्नमेंट के पास एजुकेशन से रिलेटेड लॉज बनाने की पावर है और वो किसके साथ? सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ। लेकिन अगर सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो पावरफुल है, सेंट्रल गवर्नमेंट रातों रात लॉ बदल देती है और कॉन्स्टिट्यूशन बदल के ये बोल देती है कि स्टेट गवर्नमेंट के पास कोई पावर नहीं है। तो इस सिचुएशन से बचने के लिए जब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तो उन्होंने ये रूल बना दिया कि जो फंडामेंटल प्रोविजंस हैं, मतलब जो इम्पोर्टेंट प्रोविजंस हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, वो एक तरफा नहीं बदले जा सकते। ऐसा नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की इच्छा हुई और उन्होंने कोई प्रोविजन जो है वो बदल दिया। फंडामेंटल प्रोविजंस को या जो स्टेट गवर्नमेंट है उन्होंने बदल दिया। फंडामेंटल प्रोविजंस को कोई भी जो है, चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, वो एक तरफा जो है वो उसे नहीं बदल सकते। तो इस चीज से बचने के लिए ये प्रोविजन है कि कोई भी फंडामेंटल प्रोविजंस को बदल नहीं सकता यूनिलेटरली। और अगर किसी फंडामेंटल प्रोविजन को बदलना है तो दोनों level of government, central level of government भी, स्टेट लेवल ऑफ गवर्नमेंट भी, दोनों लेवल ऑफ गवर्नमेंट्स की रजामंदी जो है वो जरूरी है। Next, courts have the power to interpret the constitution and the powers of different levels of government. कौन सी लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास कितनी पावर है, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है, इस चीज को बताने का जो पावर है वो कोर्ट के पास है। अलग दो लेवल ऑफ गवर्नमेंट के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट अराइज होता है, किसी प्रकार की कोई परेशानी होती है, तो परेशानी को इंटरप्ट करने की पावर किसके पास होगी? कोर्ट के पास। Next, source of revenue for each level of government are clearly specified to ensure its financial autonomy. देखो, अगर पैसा होगा तभी सेंट्रल गवर्नमेंट भी काम कर पाएगी और स्टेट गवर्नमेंट भी काम कर पाएगी।
फेडरलिज्म में रेवेन्यू वाला जो एक नजरिया है उसे बहुत इंपॉर्टेंट तरह से देखा जाता है। तो जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू है सेंट्रल गवर्नमेंट के भी और स्टेट गवर्नमेंट के भी, ये बहुत स्पेसिफिकली क्लैरिफाई किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, ताकि सभी लेवल ऑफ गवर्नमेंट पे फाइनेंशियल ऑटोनॉमी इंश्योर की जा सके। फाइनेंशियल ऑटोनॉमी मींस आर्थिक आज़ादी जो है वो उन्हें मिल जाए कि हाँ वो सेल्फ डिपेंडेंट हैं in terms of economic value. Financial autonomy ensure जो सोर्स है, सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, वो भी स्पेसिफाई किए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में। ये भी एक फीचर होता है फेडरलिज्म का, ताकि जो आपके फेडरल यूनिट्स हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, पैसे की परेशानी का या फिर ऐसी किसी समस्या का उन्हें सामना ना करना पड़े। सेवेंथ और लास्ट जो है फीचर वो क्या है? The federal system has dual objectives. Federal system के जो है टू ऑब्जेक्टिव्स हैं। First, to safeguard and promote the unity of the country. जब आप पावर शेयर कर देते हैं तो उससे कंट्री यूनाइटेड रहती है। हर स्टेट को ऐसा लगता है कि हाँ मेरे पास भी पावर है, मैं भी एक कंट्री का हिस्सा हूँ, तो इससे कंट्री की यूनिटी बनी रहेगी। Second, accommodate regional diversity. At the same time accommodate regional diversity. जैसे अगर हम इंडिया में देखें, हमारे यहाँ कितनी डाइवर्सिटी है। हमारे यहाँ तमिलनाडु जैसे स्टेट हैं, जैसे जिसमें अलग कल्चर है, अलग लैंग्वेज है। पंजाब जैसे स्टेट है जिसमें अलग लैंग्वेज है, अलग कल्चर है। लेकिन ये सारे स्टेट आपस में जुड़े हुए हैं, सारे स्टेट एक ही अम्ब्रेला के नीचे हैं। यूं समझ लीजिए कि उस अम्ब्रेला का नाम क्या है, इंडिया। यहाँ अम्ब्रेला वर्ड इंडिया के लिए यूज किया गया। तो ये सारे यूनाइटेड क्यों हैं? हमने इन्हें थोड़ी थोड़ी पावर्स दी हैं। हर स्टेट को ऐसा लगता है हाँ कि हमारे यहाँ तो डाइवर्सिटी है, लेकिन तो क्या हुआ, हमारे जो हमारा जो यूनियन है, जो इंडिया है, उसने सभी को एक साथ अकोमोडेट कर रखा है।